अस्सलाम वालेकुम। Internet डेटा यूज़ करना चाह रहे हैं, आपके पास पैकेज नहीं है तो Hotspot और WiFi यूज़ कर रहे हैं किसी का, तो वो स्टोर करना चाहते हैं कि बाद में यूज़ कर सकें, तो yes you can do this. आप Google एप्लीकेशन की मदद से अपने Internet डेटा को स्टोर करके एमरजेंसी बैंक में पुट करके बाद में उस टाइम यूज़ कर सकते हैं जब आपके पास Internet डेटा नहीं होता। और ये किस तरह कर सकते हैं, किस एप्लीकेशन की मदद से कर सकते हैं, with the help of Google application. वो कौन सी एप्लीकेशन है, उसका इस्तेमाल कैसे करना है, सारा वीडियो में बताऊंगा। और नोट कर लें कि ये वाली एप्लीकेशन कुछ कंट्रीज़ में बैन हो चुकी है और वो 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 कैसे इसे यूज़ कर सकते हैं वो भी तरीका इस वीडियो में चलकर बताऊंगा। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। मेरी एक वीडियो है इसी टॉपिक पर जिस पे आठ लाख व्यूज़ होने वाले हैं। तो बहुत से लोग नीचे आकर फेक और ये वो बहुत सारे कमेंट्स करते हैं, वीडियोस पूरी नहीं देखते क्योंकि एक्सपर्ट बन जाते हैं, बस थोड़ी सी देखी और जाके जुगाड़ लगाना शुरू कर दिया। नहीं, you have to watch this video till end अगर आप जानना चाहते हैं तो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं हूं Mohammad Naeem, so let's get started. तो यहाँ पे मैंने इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस आ रहे हैं। तो इस पे हम जो अपना टारगेट ऑप्शन है वो है एमरजेंसी बैंक का। आप सुन लेने में हम तीन कंडीशंस हो सकती हैं, या तो आप WiFi यूज़ कर रहे हैं, Hotspot यूज़ कर रहे हैं, या अपना ही मोबाइल डेटा यूज़ कर रहे हैं। तो तीनों कंडीशंस में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं अपने डेटा को स्टोर करने के लिए। तो यहाँ पे मैं एमरजेंसी बैंक ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे ये बहुत ख़ास बात है जो आप मिस कर जाते हैं और फिर जो एमरजेंसी बैंक जो है वो अप्लाई नहीं होता। तो यहाँ पे एमरजेंसी बैंक आप लोगों ने बैलेंस की डिटेल्स ऐड करनी है। तो यहाँ पे ऐड बैलेंस डिटेल ऐड मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे बैलेंस डिटेल किस तरह देनी है ये मेक श्योर कर लें। एमरजेंसी डेटा कितना स्टोर करना चाह रहे हैं, एम बी में या जी बी में। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ जी टू जी बी मैंने करना है, तो यहाँ पे टू जी बी मैं पुट कर देता हूँ, यहाँ पे मैं जी बी कर देता हूँ। उसके बाद करंट डेटा बैलेंस, आपके पास एक्चुअल में अब कितना बैलेंस है Internet डेटा के हवाले से, उस WiFi या उस Hotspot या आप ये चेकआउट कर सकते हैं या अपने मोबाइल डेटा पे। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ जी टोटल मेरे पास फाइव जी बी है, ठीक है। उसके बाद एक्सपायरी डेट आप क्या रखना चाह रहे हैं अपने हिसाब से। आप चाहते हैं कि अब आज ट्वेंटी नाइन है या थर्टी है, तो मैं चाहता हूँ कि ये दस तक चले, ये एक्सपायरी डेट इसकी दस हो। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे जी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर दस अगस्त और ओके कर देता हूँ और यहाँ पे कंफर्मेशन कर देता हूँ। और यहाँ पे वो साफ कहने के turn on data saver mode, to enable emergency bank you need to turn on data saver. अब मैं इसे टर्न ऑन कर देता हूँ और यहाँ पे अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ।
और यहाँ पे इसे कनेक्शन रिक्वेस्ट, इसे सारी परमिशंस आप लोगों ने विदाउट एनी टेंशन आप लोगों ने परमिशंस दे देनी, ओके कर दें। यहाँ पे ओपन सेटिंग में आ जाएं। ओपन सेटिंग में आने के बाद इसे ड्रॉ ओवर अदर ऐप्स का परमिशन दे दें। अब देखें जी, यहाँ पे watching out for low balance. अब you have protect from data emergency, two G B is ready when you need it, balance estimated from your input. अब देखें इमरजेंसी डेटा कितना है, टू जी बी, और करंट डेटा बैलेंस कितना था, फाइव पॉइंट ज़ीरो जी बी। अब एक्सपायर होगा ये दस अगस्त को। अब यहाँ पे सिंपली आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं। अब रिमेंबर वन थिंग कि आप लोगों ने इसे क्या करना है, इसको ऑफ नहीं करना इस एप्लीकेशन को। इस एप्लीकेशन को आप लोगों ने बैकग्राउंड में और ये जो बैटरी सेवर मोड्स होते हैं जो इसे ऑफ कर देते हैं, वो आप लोगों ने कुछ भी नहीं करता। इसे सारी परमिशंस देनी है। उसके बाद इसकी बैटरी कंजप्शन को भी आप लोगों ने नहीं छेड़ना, इसे ऑन रखना है, यानी इसे बैकग्राउंड एक्टिविटी के लिए मुकम्मल तौर पर ऑन रहने देना है, ताकि ये इमरजेंसी बैंक का जो डेटा जो है उसे स्टोर रख सके। अदरवाइज़ आप इस तरह कर देते हैं, इसका Internet कनेक्शन बंद कर देते हैं, आप इसे बैकग्राउंड एक्टिविटी बंद कर देते हैं, तो ये काम नहीं करेगी, ये नोट कर ले। उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि ये एप्लीकेशन है कौन सी और कहाँ से इसे डाउनलोड करना है। आप लोगों ने आ जाना है Google क्रोम में, वहाँ पे टाइप करना है डेटाली ऐप। अब ये उनके लिए है जिनको प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। अब आप प्ले स्टोर में भी इसे ट्राई कर सकते हैं, डेटाली बाय Google, तो आपके पास आ जाएगी। अब देखें जी, download A P K S free dot com, इसको आप लोगों ने Google क्रोम में जाके सर्च करना है और सर्च करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये लोगो एप्लीकेशन का, तो यहाँ पे देख सकते हैं Datally mobile data and saving WiFi app. तो इस एप्लीकेशन को आप लोगों ने सिंपली यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और वेरी लाइट एप्लीकेशन है, आपके पास फाइव एम बी की स्टोरेज रखेगी। और इसको डाउनलोड करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपके पास देखें इसके मल्टीपल ऑप्शंस आ रहे हैं। अब ऐसी वीडियोस को देखने के लिए अगर आप इस एप्लीकेशन का मुकम्मल रिव्यू चाहते हैं कि इस एप्लीकेशन के और भी बड़े ब्रिलियंट और बड़े ऑसम फीचर्स हैं, उनके लिए मैंने एक वीडियो बना।